और ये लगा दिया हमने इसके विंग्स यार सच मुझें वाक्य में काफी जादे क्यूट लग रही है यार तो जो इसके ऊपर है वह चीज एक अलग मूव करती है और वह पता है एक ऐसा लगता है जैसे कोई जहाज हो बहुत तगड़ी लेकिन इसका जो हॉर नहीं उसकी भी बहुत तगड़ी आपर हम दोने सवार होने वाले और यह देखा वाई तो एलो फ्रेंट से एक बच्छों आप लोगों को दुबार से बहुत बहुत वेलकम है आज किस तावरतरो अल्टिमेट कलेक्शन आफ ट्वाइज में जिसमें होने वाली है एक एंजल गल जो की जो काफी जादा तगड़ी है और साती में एक मिलने वाले BTS की तरफ से आने वाली जमबो जिमेटरी वॉक्स तो आज के कलेक्शन में हम लोग सुरू करने वाले हमारे सबसे पहले डॉम्स की तरफ से आने वाले प्लास्टिक क्रियों इसके अंदर 12 अलग अलग तरीके के श इतने रुपे का पड़ता है जो काफी तकड़ी जादा पड़ जाता है इतना मेंगा अगर आप अभी तक हमारे चैनल कीजिए सब्सक्राइब बाज में दिए बैल आनको तक है आरे अल जितनी हुआ लेटेश विडिए आप लोग सबसे पहले देख पाएं तो देर कि इस इसको जो हम फटाफट से ओपन करने वाले हैं कुछ इस तरह से और इसके अंदर ही देखो वन टू टू ट्री फॉर फाइफ सिक्स यह रहे और शिक्स यह रहे यानि कि इसके अंदर टोटल बारा कलर से हमारे और यह जो वाई तेरवा कलर है यह एक है हमारी एरेजर जो कि इस पर लिखा भी हुआ है और यह डॉमी वाला फेस है वाई आपको ने एक बार दिखाता हूं जैसे कि हमने यह वाला ग्रीन कलर का एक डॉम्स का डॉमी मेट कलर लिया है अब यह देखो यह प्लास्टिक क्रियोन है इसको जो हम अपनी ड्रॉइंग शीट पर अच्छे से है तो यह वाला जो सेट है मुझको तो बहुत ही जादा पसंद आया तो आप लोगो भी पसंद आया तो आपको लिखना है सबसे पहले अपना नाम उसके आगे वाव लिख देना और इसके आपको लिखना है डॉम्स के प्लास्टिक क्रियोन का सेट ताकि यह प्रॉपर पैटरन देखने के लिए मिलते हैं और LED लाइट के विए से एक इस तरीकी से प्रोजेक्शन होने वाला है जिसकी विए से आपको लगे के भाई एक आपके फर्स पर पैटरन डो रहा है तो फटावर्ट साम इस बार्भी डॉल को निकालने वाले हैं यह आ गई हमारी डॉल और यह लगा दिया हमने इसके विंग्स और यह आ चुके हमारे हाथ में बार्भी डॉल वाली फ्रॉक तो सबसे पहला हम इसको ओपन करके भाई इसके अंदर डालने वाले हमारे कुछ बैटरी और इसके अंदर हमारी 3 डॉले वाली बैटरी लगेंगी कुछ इस तरह से और उसके बाद हम इसको लॉक करके यहाँ पर यह जो ऑन आफ को बटन है इसको अन करने वाले है और इस तरीके से वाई इसको कनेक्ट कर देंगी तो यह बन गी है हमारी पूरी बार भी एंजल डॉल और यार इसकी डिटेलिंग वगरा देखो कितनी 3D है इसके जो कंगन है जि कि लाइफ देखने पर जादा मज़ा आता है और जब यह प्लेट सुछती है तो सब चिमुच में बहुत तगड़ा मज़ाने वाला तो आज हम मेरे साथ एक लाइफ डेमो पर हमारी प्रिंसेस यार यह देखो कितनी कूल लग रहे हैं लाल हरी नीली सारी लाइट जल रहे ह को फ्रोक का एक पैटल कैसे खुला है ऐसा लग रहे हैं जैसे कोई गुलाब की पंगुडियां में होती कमल की पंगुडियां इस तरीके से खुल भी और वाई तीन सो साथ डिगरी है क्या स्पिन कर रहे हैं और एक दम एंजल लग रहे हैं मतलब कि यह देख और पीछे के अथी बनता है जाए अंपल बबढत नाएंट में लाइट गए और बाई यह बहुत ही जाकतार चलो सलो Çलो बंद होता न तो और और दी अछ लगता On停ट के लिए यह देखो भाई यहाँ पर LED बल्ब से लगे हो हैं जहाँ पर कभी ग्रीन लाइट जल रही थी कभी ब्लू लाइट जल रही थी कभी पिंक लाइट जल रही थी जिसकी वजह से यह डॉल नागते हुई और भी ज्यादा सुन्दर और बहुत ब्यूडिफुल लग रही थी तो भाई चल रही थी तो सच मुझ में इसका पता सेंसर भी बहुत च्छे से काम करता है जैसी पता लगता है टकर खाने वाला है तो आटोमेटिक 360 डिगरी गूमके न वहाई यह स्टंट करके दिखाने लगती है तो मुझको तो यह एंजल गल वाली बाबी डॉल डांसिंग ड वाला ट्रक और यह जो ट्रक है इसके अंदर होरन भी बसता है इसके अंदर लाइट भी जलती है सारे काम होने वाले है और जब यह निकलेगा न तब एक वार इसको देखना ऐसा लगता कि कोई शॉपिंग मॉल से आ रहा है यह देखो लग रहा है कितना सुन्दर यह इसका गार्ड बैठेगा यहाँ पर भी और जब वो पैसे जमा करने जाते है तो वो यहाँ से पैसे निकालके मशीन में डालके आते हैं और यह देखरो यह प्रॉपर मैटल की टंकी बनारके जिसके अंदर डीजल या आपको कोई फ्यूल ललता है और यह वाला जो दर्वाजे भ पर एक जम्बो यानि की बड़े वाले ट्रक की तरह आवा जाती है और नीचे आप देखोगे यहाँ पर यहाँ पर है वाई सारी कहानी यह जो आपको दिख रहा है ना पेस कसका साइन यह एक्चुली यहाँ पर तीन चोट चोटे सेल लगे हो है जो हमारी इस वाली वाच म नोट वाला है इसकी डाइक आजका तो एक लाइब रिव्यू बनता है टेवल पर रखने के बाद तो वाई आज मेरे साथ एक लाइब डेमो पर बैंक नोट डिलिवरी वाला ट्रक आचका और यह एटीम के अंदर पैसे डालने के लिए रेडी है वाई गाड़ी स्टाटर लेकिन इसका जो हॉरन है उसकी बहुत तगड़ी आती है और साथ यह जो गाड़ी है ना बहुत जाद असली लगती इसके टैर देखो इसकी ट्रोली देखो असली वाला ट्रक हो कोई ओ भाईरे वाई साब यह सच में काफी कमाल का और इस पीनर की तरह गोली में इसके लाता है तो मेरे को तो यह काफी जादा पसंदा है जिसके अंदर आप नोट वगरा रख सकते हो और उसके बाद यह बैंक में जाके जमावी करके आ सकते हैं तो आपको लिखना अपना नाम उसके बाद वह लिख दे और इसके बाद आप लोगो को लिखना है ATM वाला ट्रक आपके यह वाला डाइकास्ट का बना हुआ ट्रक जो कि प्रॉपर मैडल का बना हुआ यह आपको गीववे हो सके और अपना नाम लिखना बिल्कूर में दूलना ताके यह आपको आपके एड्रस पर ही मिले तो इसको रखते हैं इसकी सई जगा पे तो अब बारी आने वाल क्योंकि वो मैं आपको भी लाइव दिखाऊंगा बट उससे पहले आज हम देखने वाला है PUBG की तरफ से आने वाली एक लेजर लाइट वाली गन जिसके साथ एक सैलेंसर भी मिलता है यानि कि जब यह चलती है तो आवाज की सोर बिल्कुल नहीं आने वाली आप चुप-चा देखा था इस बार 02 मोडल देखने वाले हैं जिसके उपर इन्होंने कुछ लिख भी रखा यह सब आप देख लेना हम तो देखने वाले हैं इसके अंदर में चीजे सबसे पहले हमें लेजर लाइट देखनी है जो कुछ इस तरीके से आते और यह देखो वाई इसके अंद लेजर लाइट जलती है जिससे कि आप निशाना लागा सकते हैं जैसे अगर मुझे मिकी माउस दिख ला तो भाई मैं उसको बड़े अराम से उड़ा सकता हूं क्योंकि इसकी लेजर लाइट वाक्य में काफी जादा तेज होने वाली है और यह पकड़ने में काफी यह देखो क्या ही साउंड आया वहाई लोड का साउंड था जा यहां से हम इसको चलाइंगे यह बटक करके आओ जाए जो वह यह तो काफी साथा तगडिये और यहां पर बुलिट कहां पर डलती है हां देखो इसको आप फटावट से खोलना और उसके बाद हमें इसकी अं अब हम देखने वाले पब जी वाली गन कामाल के क्या ये टारगेट को एक ही बार में हिट करेगाया ये ये अमने लेजर लाइट अन कर लियो ये बाद ओ वाव वाव काफी गजब की चीज है यार मजाई आ गया वाव यार ये नरास कला माइन डाय दाय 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 तो यह वाली पबजी की तरुसे आने वाली गन बैटल ग्राउंड वाली गन मेर को तो सपेशली काफी जाद अची लगी और जो इसका लेजर लाइड वाला फंचन है वो और भी तगड़ा है यह आप खुदी देख सकते हो के इतना जाद तगड़ा के से वाई आपका जो है लेंगे खरण हो सकता है तो मुझको तो यह वाली पब जी की बैटल ग्राउंड वाली गन काफी जादा पसंद है अगर आप लोगों पसंद आई हो अपने नाम लिखनाँ उसका आपको जोड़ारी गन आपको गीव वाली ऑसके और बाई कप का मैस ने तोड़ा ना मतलब बहुत दो श्रवद्टर हो को अपने नाम के वाउर लखना ताकि हमें पता रहे के यह आपका नाम तो इसकी जगापे तो यह अगे हमारे हाथ में एक सूपरकार आपको लग रहा हो कि यह एक्च्वल में कार है लेकि नहीं यह है एक Pencil box जिस पर लिखा है Supercar और इसके जो tires वगरा यह आप देख सकते हो यह एक्च्वल में एक metal की कार है यानि कि आप अपनो बड़े आराम से के अंदर अपनों कोई भी समान रख सकते हो इसका तूटने का कोई डरी नहीं है क्योंकि यह बनियो यह प्रापर मैटल के और यहाँ पर ट्रांस्पेरेंट वाला कार्ज जिसके अंदर आपको 5525 वाले टेबल देखने के लिए मिलते हैं जैसे आप यह खोलोगे तो यह पर ट्रे मिलते हैं जहाँ पर हमें डी कंपास रख सकते हैं मिलता या इंदर क बड़ा कम्पाटमство यं पूरे doms के color का set रख सकते हो और उसके बाद हमें इसके अंदर मिल जाती है एक इस तरीके की mini geometry box जिसको mini pencil box बोलते हैं यहाँ पर आप अपने wax crayon वगरा रख सकते हो जो आपके mom वाले color होते हैं उनको आप बड़े अराम से इसके अंदर रख सकते हो और अगर आप चाहो तो अपने चोटे मोटे 10 रूपीज 20 रूपीज भी इसके अंदर रख सकते हो और उसके बाद यह पूरी बंद भी हो जाती है यह देखो है ना तो यह हुई ना 3-in-1 वाली pencil box जो काफी जादा तगड़ी लगती है तो अगर आप लोग को भी यह इस तरीके की pencil box बहुत जादा पसंद है जो metal की होती है और जो 3-in-1 वाली है तो आपको लिखना है अपना नाम उसके आपको लिखना है Hello Kitty वाली geometry box ताकि यह वाली geometry box देखेंगे तो कितनी जादा सुन्दर लगेगी क्योंकि इसका paint वगरा वह भी काफी जादा अच्छा और आगे से design देख रहे ना ही था my vintage car की तरह है जो Cadillac वालों के अधिक ना proper पुरानी वाली कार उस तरीके से है यहां पर भी देख रहे हैं यह metal की detailing दे रखें यहां पर और इसके वाई door जो है ओपने वले यानि कि यह खुलता है और इस बार यहां पर आप बैठना है क्योंकि मेर को गाली drive करनी है तो इसलिए मैं इधर बैठ हुआ और जब इसको यहां पर टेवल पे रखके लाइफ देखेंगे ना तब देखना यह सब कुछ कितना जादा असली लगने वाला है और इसकी डिक्की बगार से लेकि इसकी टेल लाइट से लेकिए इसकी एकदम असली की तरह इन्होंने बन क्या ही गोली की तरह जाते हैं तो फर्स पर आपके बहुत सारी जगा है तो यह और भी स्पीड में जाएगी मजा ही आजएगा सच मुच में बहुत असली है और वाई साव यह देख रहा हुई तक इसका टेर यह चली रहा है क्योंकि अगर आपके पास जगा जादा है तो यह गाड़ी जल्दी से नई रुकने वाली और यह इतना बड़िया तरीके से इसका वील वगर बना रखा है कि इसको स्पीड काफी जाद अच्छी मिलती है यह देखो इधर की तरह से आदा अंदर की तरफ है क्योंकि यह टैर जबकि है इतना ही बट यहाँ पर यह यह बाई मैंने जब इसको देखा तो यह दूर से रखने में तरह से लगता है कितनी चोटी सी है लेकिन जैसे आप इसको हाथ से पकड़ते हो न तब आपको पता लगता है कि हाँ यह एक्च्छल में बहुत ज्यादा असली लगती है तो यह मुझको तो बाई मैटल की कार ह तके यह वाली कार आपको giveaway हो सके तो इसको रख देते हैं इसकी जगह पर यह रही है यह रही है हमने हाथ में टैंक और इसको देख रहो हो यह एक दूसरे से मिल कर चलते हैं जिसकी वेशे आपको ऐसे लगता है कि इसकी एक गरारी चल रही है और यह देख़ो जैसे मैं आप देखे हो ना ये दोनो ये दोनो चारो पिस्टन उपर नीचे हिलते तो ओल्वीज जाद अच्य लगते और ये टैर जो है ना पता कब चलेगा जब आप इसको जमीन पर रखते हो लेकिन यहाँ पर जो आप अफ को बटन देखे हो ये दो बार अन होता है अगर पहले आले पर अन कर दिया तो इसके अंदर LED लाइट जलेगे और अगर दूसरे पर आउन करोगे तो ये टैंक पूरा का पूरा चलता है कंफ्यूज नहीं करूँगा ये लिए अनजर पंजर आपको खुदी पर चलते हुए दिखते हैं और पीछे से लेडी लाइट वगर भी निकलते हैं तो इसका जो मजा है न सिली वाला वह आएगा लाइगा लाइग देखने में तो आज मेरे साथ एक लाइव डेमो पे वाला टैंक किना लाइगा हुए लाइगा ये लाइगा वाला राक देखना ओना रागा लाइगा तो फ्लोड बे इतने थे पूरा ना मतला रात में पूरा मनो रंजन मना सकते हैं काफी जादम इसके साथ इंजॉय भी कर सकते हैं यह तिना प्यारा लगा टैंक बाई इसके अप्यार नीचे का अलग मुव करते हैं यह काफी जाधी चीज को बंद करते हैं और बाई एक चीज बता हूं यह अंधेरे में काफी तड़ा लगता है जब जब यह इसकी ग्री लाइट घुर जाता तो जाधा पर यह लगता इसा प्याधा ना यह लाइच बहूट जा सारे कलर की LED लैट साथ देखो, यह LED बलब भी यहाँ पर जलते हो दिखे रहे हैं, एक ही बलब के अंदर दो लाइटे जल रही है, तो बाई आप लोग को पता चलता है कि इसके अंजर पंजर जब चलते हैं, तब ही यह tank ऑटमाटिक आगे चलता है, और अगर इसको पता लगता है कि वह टक्कर होने वाले है तो automatic यह ऐसे हो जाएगा अपनी दिशा बदल लेता तो यह बहुत तगड़ा लगा So beautiful, so alien, just looking like a wow इसकी transparent body, कांच वाली वाव, इसकी LED lights वाव, इसका music दू-दू-दू वाला वाव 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 और आप लोग को भी इस तरीक है कि transparent tank बहुत ही जादा पसंद है जिसके अंदर गरा रही होती है और LED lights होता है music होता है तो आपको लिखना है अपना नाम उसके आगे वाव लिख देना और इसके आगे आपको लिखना है transparent gear tank ताकि यह वाला tank आप लोग को give away हो सके तो इसको र यह देख सकते हो इतना बढ़िया यह लिखने वाला ना इस जिससे कि आप जो भाई कुछ भी अपना उंबख वगरा कर सकते और जब इसको लिखोगे तो सब कुछ पूछने वाले कि यह आपने कहां से लिए तो बता दे ना पनवाज बयाने give away करा है और बुलूला जो इस पैंसल केस की जिस दिन भी आपका एक्जाम होता हो इस तरीकी से गुमात हो इसको लेके जाना आपको बैग में रखने की इसको कोई भी जुरूत नहीं है और नाई आपको कोई टैंशल लेने की जुरूत क्योंकि यह बैग में नहीं आपके हाथ में जाद अच्छा यह देखो इसके नंदर आपके 12 तक आ सकते हैं पैन आ सकता है आपकी कीचैन आ सकती है डोनलड़ डख वगर्र सब कुछ आ सकता है इतनी जादें जक होती उपकी क्वालिटी कितनी ज़्याद अच्छी यह जल्दी सा टकती नहीं ना यह टूटने उठने वाली और इसके ओ अब हमने ले लिए हमारी एक और मीनी माउस, प्लस मिक्की माउस की G-metry Box, और यह जो बाई इसके टोप देखो, यहाँ पर मीनी माउस बनी हुए है, और इधर हमारा मिक्की माउस भी है, और यह दोनों की दोनों काफी ज्यादा क्यूट लग रहे हैं है न, और यह जो colors है, इ देखने के लिए मिलता है जिसमें आप पनी चोटी चील सकते हो इधर की तरफ आप अपने मॉम वाले बड़े कलर सील सकते हो जब कोड़ा हो जाए तो इसके बाद यहां से निकाले के उसको डश्ट में डाल देना और यहां पर आप अपनी फैंसी रेजर वगरा रख सकते हो और इस side में आपको मिलने वाला D रखने के लिए जगा और अपने आप थोड़को पैसे चाहो तो वह भी रख सकते हो लेकिन इसमें एक चीज मिस है वह है कि इसके अंदर combination वाले table नहीं मिलते है यह देखो इसके अंदर कोई भी table नहीं 2 का ना 4 का ना 5 का तो अगर आप लो उसके साथ का एक remote control जो आते हो कुछ इस तरीके के बाई एक box में जिसके बाद आप खेलने के बाद जो है इसको वापस से सीख अंदर रख सकते हो और इसके अंदर 3D lights भी हमें मिलते है और यह 2.4 GHz के channel पर चलती है तो अब मैं आप लोग को समझाने वाला हूँ के इसके अ अंदर भी हमारी 3 double बैटरी लगने वाली है और इसको लाइफ देखोगा तब आपको और भी ज्यादा मज़ा आ जाएगा और इसके वील्स वागरा और भी सोने पर इसको स्वागा बनाने वाले तो आज हम मेरे साथ एक लाइफ डेमो पर बाई साब यह देखो यार हमारी जो यह गाड़ी आ करके खड़ी हो गया रेसिंग कार यानि की आर सी कार तो वाई इसका रिमोट कंट्रोल भी हार को यह जो बाई रे कते गजब बाई साब ओ माई गाड़ गाइज अब इसको पीछे करते हैं ओ हो क्या बात है बाई साब अब यह एक बार जार इसका ना मेर बाई साब को बाई बाई यह तो 3D लाइट है ओए क्या बात है वाई रे गजब वाउ इसकी स्पीड भाई अभी वी चली रही है यार यह जो गाड़ी है ना सच में बहुत ही जादा तकडिय है और यार इसके उपर लिखा हुआ है एकदम सूपर पावर रेसिंग कार तो यह तो इन्होंने बिल्कुल सही लिख रहा कि यह गाड़ी एक रेस आ रहा और यह एक रेसिंग कार है और इसके अंदर भाई जो LED लाइट जल रही थी ना भाई आसा लग रहा कि हम पार्टी करने लग जाए क्यूंकि अंदेरे में भाई इसकी लाइट इतनी तकड़ी जल ना बढ़िया है ना मैं क्या ही बता हूं तो आपको लिखना अपना नाम उसके वाल लिख देना और रसी कार लाइट वाली क्योंकि इसके अंदर LED लाइट भी जल रही थी और यह इसी के बॉक्स के साथ आपको आने वाली है जिसका रिमोट कंट्रोल भी एक स्टेरिंग व मैंगे यह आप देख सकते 75 रूपीस के आथे तो इसलिए इतनी मैंगी तो इमाचिस होनी सकती दूसरी चीज यह एक प्रैंक वाला टोय है जिससे मुझे काफी जाधा डर लगता है पर मैं आपको दिखाता हूं यह देखो इस टीशट से आप जैसी को दबाओगे तो आप आपको इस तरी के प्रैंक टोइस पसंद है तो आपको अपना नाम लिखना है उसके आपको लिखना है प्रैंक वाली माचिस की डिबी ताके यह वाली मैच बॉक्स आपको गीववे हो सके तो इसको रखते इसकी जगा पर यह दिखने में 3D और काफी जाधा HD भी है तो आपको गीववे हो सके और यह हमारा वाई यूनिकॉन वाला पॉपट जो दिखने में तो कितना जाधा सुन्दर लग रहा है लेकिन इसकी अंदर वाई अलग-अलग की होने के विए से यह और भी सुन्दर है यह यह येलो औरेंज रैड ग्रीन पर्पल वॉयलेट कलर और इसकाई बिलू कलर तो यह काफी जाधा तगड़े सबसे पहले तो वाई हम जो इसको ड्रील करेंगे यानि के अंदर की तरफ इसको दबा देंगे और इसका साउंड सुनेंगे यह सारे यह सारे वाई आप देख सकते ड्रील हो गया है दब चुके इधर की तरफ से देखो अब यह हमारा होर से यूनिकॉन वाला उल्टा ओचिक और यहां पर देखो सारे बबल बार की तरफ आगया है अब इनको फोड़ने में बहुत मज़ाएगा वाई यह काफी जादा तगड़ा तो और सही में जो इसके आओ जाती है ना वाई ऐसा लगता है कि यह टाइम पर जो वह बबल वाली पर्णी आती थी तो अब लोग कोई वाई इस तरीके के पॉपट बहुत पसंद है जिनका इत्तों साइज बहुत बढ़ा होता और दूसरा वह करेक्टर वाले में आता है जैसे कि यह यूनिकॉन वाला और लास्ट टाइम लव वाला भी देखा था दा पॉरके भी आते हैं तो अगर आपको इस तरीके से करेक्टर वाले पॉपट पसंद है जिनका साइज भी बढ़ा होता और उनकी क्वालिटी वगारा भी बहुत अच्छी होते और उनकी अवाज भी तकडी आती है तो आपको लिगना अपना नाम उसके आपको लिखना यू तो यह बाई मानना पड़ेगा यह थो बहुत ही ज़्यादा क्यूट यह गाड़ी के उपर बैटके चला रहां ना कि आपको बता आपको भटाना और यह जू यह काफी ज्यादा पक्के बटेल का है और इसके कड़र कॉंबिनेशन भी बहुत प्र लगए जबने क्रेंशन क पूछ भी बना रहा है पैपा पिट की तो भाई मेर को तो काफी जादा क्यूट लगता है क्योंकि हम दोनों बैन भाई हम चोटे वाले और बड़े वाले हम सारे साथ बैठ के देखते हैं पैपा पसंद है तो अगर आप लोगो भाई पाई पाई पसंद और इसकी फैमिली प हमारी शार्क और इसके आप टैर्स वागरा देख सकते हो कितने कूल तरीके से गूमते और नीचे वाले भी गूमने वाले जब इसको फर्स पर रखेंगो जैसे इसके टककर होती है तो यह क्या करता यह जो आपने यह यहां पर देखा था ना यह ओटमाटिक नीचे आता औ इसके दम पे खड़े हो कि हमारी शार्क ना इस तरीके से गूल-गूल-गूल करके गूमने लगती है बट लेकिन मुझे शार्क कम और यह डॉल्फिन वाली मचली जाता लगती है क्योंकि यह यहां से आप इसके विंग्स वागरा देखो कि तो बाई इनोंने कभी वेल की दी आप इसकी टंग लग रही होगी लेकि यहां से यहां से यह जैसी डिवार से टकर खाती है तो यह वाला जो इसका लॉक का किया या यहां पर होता है यह नेचे आ जा जाता झा अ एंड यह त्री ओखाव वाइसा यह दिखो वाइसा इसके जो नीपर अपना वेट नोवे एक दम चे टिक पर खाते यह देख रहे हैं अभी द्वारा आईजी स्पीड लो वाइसाव के रिवर्क गेर लगाया इसने अपना ओमाई गॉड़ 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 गॉमने वाले काफी जाद लाज वाब है और यह काफी क्यूट लगते था मुझे को तवाइस का डांस बहुत ही जादा पसंद आया और मैं इसको बोलता हूं डांसिंग फिश क्यूंकि एक्चुन में यार यह एक डांसिंग शार्क है अगर आप लोग को भी इस तरीके की डॉल्फिन शा काफी तेजव हो सके तो इसको रख देते हैं हम इसकी जगह पर यहाँ से चड़कि 做 कि यह दबता है और जैसे आप इसे चोड़ते हो तो यह घोली में बागने लकता है इसका वह और यह ृवी वीप प्लस में यह जो हमारा रोड रोलर है यह है विकल में आता आप लोग को पता है कि यह पांच टैर वाला होता है क्योंकि चार तो इसके नॉर्मल टैर होता है यह एक रोलर होता है जो बनाता है हमें सब खुदाई वाले आपने टॉइस देखे होंगे लेकिन पहली और आप एक रोल बनाने वाला टॉइस भी देखने वाले हो जो इस तरीके से रोलर चलता है तो आज मेरे साथ एक लाइफ डेमो पर रोड रोलर की बाई आव हम जो एसपीड चेक करने वाले वैसे तो बिल्कुल असली वाला लग रहा है यह वाली इसने तो मोका विनिजा रिकॉर्ड क रोलर है जो वाक्य में काफी जादा सुन्दर लग रहा है यार देखो कितना प्यार लगता है और यह मूवे वाल है यानि कि आप इसको उठावी सकते हो और इसको भाई आप नीचे भी कर सकते हो बड़े आराम से वाले रोलर को भी आप चला सकते हो तो है ना कितनी बड़ है और यह देखो वाई DJ रहा जैब च्क वाली सके अंदर लाइट भी जलती है तो आगे सापको ड्रनी कोई दोतने कि आप इसको अपर वाली पॉकेट में रख सकते हो या अपनों को इसको अपनी ऊपर वाली पॉकेट में भी रख सकते हो अपनी सूशू करके भी आराम से बाई यह स्मेश करने के लिए निकला और यह आपको लग रहा हुआ टूटा वह लेकिन नहीं आपको यह तो देख वह यह किस तरीके देख तो फ्लैक्सिवल बना रहा है यह एक्शुल में इसके पैर हिलते हैं यहां से कमार हिलती है इसलिए इन लोगों ने इसको अलग तरी लेकिन यह चड़ी हमेशा की तरह ऊपर ही पैनता है तो यह वाला भाई मेर को भी काफी जाथ अच्छा लगा लेकिन यह सिर्फ एक इरेजर नहीं है लेकिन यह वाली एक इरेजर भी है जिससे आप अपनी स्पैलिंग मगारा भी मिटे सकते हो अगर आपको इन दोनों के द लोग कर जो एक कार वाली के साथ आती है जिसको आपको पीचे करना है और जैसी छोड़ोंगे तो यह गोली की तरह भागने लग जाती है इसको भाई मैं आपको एक चोटा साइसका पाथ से लुक दिखाता हूं माइन ब्लॉइंग यार यह टेबल पर रखने पर इतनी कूल लग रही थी भाई ऐसा लग रहा है कि इसको ना मैं आगे से अपने टीवी के उपर रखूँ है ताके यह सज सके या फिर आप अपने इसको ड्रेसिं टेबल पर रख देना या अपने इस कूल वाले बैंच पर र वाली मैटल कार ताकि यह वाली आपको बैट मैन की कार गीव वे हो सके तो इसको रखते इसकी जगह पे तो अब हम लोग देखने वाले हमारी के वाली गंड जिसके उपर आप देख सकते है इस स्टेडी स्टैल वाली गन है जो काफी जादा पसंद करे जाते और यह बाई एक Scorpion वाला मोडल है जिसके बाद आपको पताईए किया होने वाला तो इस तरफ का यह वाला जो लॉक है यह हमसे बाई टूट गया लेकिन इसका जो हमने एक लाइव वीडियो बना रहका तो जल्दी आजा फटावर्ट से मैं आपको इसके अंदर दिखाने वाला हूं कि यह जो चोटी बुलट है जो इतनी जरासी से यह यहां पर लगते हैं यहां से निकाल कि यहां लगा सकते तो आज एक लाइव डेमो पर तो आज इस बिच्छू अली गन से कैसे बचे का एरन मैं तो वन टू टू ट्री एंड गो ओग नाइट गो वाई साव यह तो गया काना थ के यह बहुत ही जाथ हो तकड़ी अगर आप लोग को भी यह वाली गन पसंदा यह जो की शिए पास नया आ जाए तो आपको जो भी पसंदा है अपने नाम की वाउ लिखना ताके यह आपको गीववे हो सके तो इसको रखते है जगा पर रखने कवा हमने ले लिए हमारा ए यह इरेजर नी है यह सिर्फ एक कीचेन है जो की एक धूम वाली बाइक है जूम पीप पीप करके आती है इसको आप अपने अराम से किसी भी चावी का चल्ला बना सकते हो इसे तो बढ़िया रहाएगा अगर आप इसको सैकल की चावी का या कार की चावी का या फिर जिस भी आपका मनों उसको आप चल्ला बना सकते हो और आपको पसंद आया तो अपने नाम क्या के वाउ लिख देन और इसको लिखना है बाइक वाला कीचेन ताकि यह कीचेन आपको गीवव हो सेके और दूसरा है हमारा डोनल्ड डख वाला और यह काफी ज्यादा क्यूट लग यह इस तरीक से वाते करता है और यह देखो मेरा जूता है जापानी कितना क्यूट लग रहा यह लेकिन यह एक इरेजर जैसे आप देख सकते हैं पीछे से थोड़ा थोड़ा ब्लाक वापड़ा है क्योंकि इससे मैंने खुद मिटा करके देखा था तो यह वाक्के में 2-in-1 यह जैसे कि हलक वाली देखी थे आपने तो अगर आप लोग को भाई ऐसे 2-in-1 वाली एरेजर कीचें पसंद है तो आपने नाम क्या आगे वाव लिख दिन और इस क्या आपको लिखना है डॉनल्ड डख वाला कीचें ताके यह लटकने वाला कीचें आपको गीववए हो स दोलते हैं बट यह बड़े वाले के मुकाबले यह कितना चल सकता यह तो देखना पड़ेगा लेकिन एक चीज की गैरंटी कि प्लास्टिक का निया ना मैटल का है तो यह बहुत देर चलेगा लेकिन चैलेंज आपके और मेरे बीच में होने वाला है कि कौन इसको इस तरीक के अंदर ही बंद हो गया लेकिन देख रहां अभी भी स्टिल मैंने इसको अपने हातों पर टिका लिया था बड़ा वाला होता ना स्पीनर जो कि मैटल का होता है वह बहुत देर चलता पता है और उसमें तो फेर से गिर भी जाता अगर आपको यह लगता कि आप मेरे से जा पर यह आगे आपके लिए दूसरा चैनल जिसको हम बोलते हैं और विड बॉल जिसके अंदर वाई तीनों के तीनों कंचे की जगह पर लाने होते हैं पर अभी तो यह बाई पता नहीं कहा वाग रहे है यह है मैं आपको बताने वाला हम देखो एक यह रहा दूसरा यह और बैणे अब मैंने टीनों के तीनों के अंदर डाल दे तो आपको नीचे वाले में ढल दो या सबसे सरी अपर ब आप गरे जो गहा यहां है mijn parents लमेर करना पता तभी सीफ आओगए बाकि अगर आपको अपने उपर कोनफिजए वाई सब्रसेंग कर द में थे अपना नाम लिखना, अपने नाम किया आपको लिखना Orbit Ball Challenge Accepted in 5 Seconds, ताकि ये वाला आपको Orbit Ball Giveaway हो सके, तो इसको रखते इसकी जगहा पे, और आज ना वाइ चैलेज, चैलेज खेलने का मेंबन है, ये आगया हमारे पास टू बाई टू वाला क्यूब और इसकी तो भाई आपको शाहिन से पता चल रहा होगा कि यह काफी महेंगा वाला और प्लस में यह बहुत अच्छा है क्योंकि इस के इंदना में स्टील के इस क्रू देखने के लिए मिलते हैं जिसको आप कस सकते हो यानि कि यह आपके कमी भी निन जाने वाले और अपने हिसाप से आप इसको ढूइला भी कर सकते हो जैसे समर्जी कर लो यह आप देख सकते हो कि हमने इसको किस तरीके से बिगाड़ दिया चारो रंग इसका अलग- ऐसे कर देना तो इस तरीक से आपके दीरे-दीरे बनते जाएंगे अब यह वाला पॉइंट जो रहा है इसके लिए ऐसा मत करना के डारेक्ट इसको गुमाद हो नई इसके लिए पैटरन सेम रहेगा कि आपको दुबारा से इसको नीचे करना पड़ेगा और नीचे वाली ला यह वाला क्यूब चैलेंज एक्सेप्ट ताकि यह वाला क्यूब आपको गीववे हो सके तो इसको रखते इसकी जगा पे और आज वाई इतने सारे चैलेंज होने वाले के एक आगया हम बहुत पक्की वाली वाटर गेम और इसके उपर आप देख रहें फिंगर टिप के ल हमारे आएं 1 2 3 4 5 6 7 8 यानि टोटल 8 बोल इसके अंदर आए जिसमें से 8 में से चलो एक या दो हटा भी दो तब भी वाई मेरे 5 आप बड़े अराम से इसके अंदर रख सकते हो तो मैं मानतों कि 5 सगड़ी के अंदर मैंने 5 बोल इसके अंदर डाली है अगर आप लोगो यह आपके अंदर 5 सगड़ी के अंदर 5 से जाज़ा डाल सकते हो यानि 6 या साथ डाल सकते हो तो अपना आपको नाम लिखे ना अपने नाम क्या लिख देना वाटर गेम चैलेंज एकसेप्टिड और उसके आपको लिखना वाव ताक्के यह वाली वाटर गेम आपको कर सकते हो या फिर आप इसके यहां पर अपने वैक्स क्रियोन भी छील सकते हो इसलिए इसके अंदर आपको दो शापनर मिलते हो इसका सीसा वाई असली वाले एलमेट की तरह बिल्कुल पीछे तक चलाया था वह ने टिटिगरी है देखो बिल्कुल पीछे तक हो गया था इसके बाद आप चाहो तो इसको वापस से इस तरीके तरह बंद भी कर सकते हो यह काफी कूल लगता है तो अगर आप लोग को भी इस तरीके के फैंसी शापनर बहुत ही जादा पसंद है जो एकदम असली की तरह दिखते है तो आपको लिखना है अपने नाम उसका कि वाल मिलती है उसको अगर आप चाहो तो फ्रेंड्शिप डे वाले दिन इस तरीके से पहन भी सकते हो सबको यह लगए कि आपने को फ्रेंड्शिप बैंड बांध रखा है लेकिन अगर आप इसको चाहो तो आप इसको जो अपनी वाच का पट्टा बना लेना जिसको हमें स्ट् अगर चाहो तो इसको अपने हाथ पर भी देख सकते हो लेकिन आपके रूम में जितना जाद अंदेर होगा जितना डार्क होगा और आपकी दिवार जितनी वाइट होगी तो यह एच्टी दिखता है यह सारे के सारे इसके इंदर एंगरी बड़ आने वाले हैं और यह कितन बहुत लगता है और सारी फोटो मैं दिखा दूँआ प्रोजेक्टर वाच की तो आप क्या देखोगे तो इसलिए अब जो हम लाइट सो करने वाले है और माइंड ब्लोई यार यह वाटके में जो वाच है काफी ज्यादा अमेजिंग है और इसके बाद भाइस साब आपको भी सच में बहुत ज्यादा मज़ाएगा जब आपको पहुंचने वाले तो अकर आप लोगो भी यह वाली प्रोजेक्टर वाच बहुत ज्यादा पसंद है तो आपको लिखना है अपना नाम उसके वालिक दिन और उसके आपको लिखना है दा एंग्री बर्ड वाली आपको अरदिक सुबकामना है जनम दिन की तो आज इन पंदर मेंसे किनी तीन लोग को मिलने वाली है एक बीटेएस की जम्बो जमेटरी बॉक्स जो काफी ज्यादा तगड़ी और यह बहुत बड़ी वेस के अंदर बहुत सारा होता है और दूसरा बैत मैं की रोबोट वा से के हमारे पास बाइसा बैंक डिलिवरी वाली नोट अली मरशीन टैंक ता मिक्की मौस की पैंसल बॉक्स से लेके पबजी वाली गन और डॉम्स की कणर वाली किट से लेके डानसिक शाकता बहुत सारी चीज़ एती तो अगर आप लोगो बहुत सारी चीज़ पसंद आ यह तो आप लोगों करते जाएगा यह ultimate collection of toys का पूरा का पूरा giveaway तो अभी तक आप लोग हमारे चैनल को कीजिए subscribe बात जो में दिए बैल आइकन को दबाज तक के आने अल जितने हों लिड़े जोड़े आप लोग सबसे पहले देख पाए तो मिलते आप से next video में तब तक के लिए बाए बाए दोस्टो